Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए, पेट्रोल महँगा हो गया तो अल्कोहल मिला दो, यह आपने सुना होगा, देखा होगा, जिसको आप कहते हो इथेनॉल ब्लेंडिंग। इसके चक्कर में शुगर के स्टॉक्स में बहुत बड़ी रैली आई थी, तो आपने वो भी देखा होगा। लेकिन आज एक और इंपॉर्टेंट स्टॉक के ऊपर हम फोकस करेंगे और ध्यान से देखेंगे और समझेंगे और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। प्राइस एक्शन की बात करें और नॉर्मल भी बात करेंगे अगर तो। पेट्रोल आपने देखा रशिया यूक्रेन, सबसे पहले तो जब इतना खतरनाक जो युद्ध हुआ, उस युद्ध में रशिया देखिए एक बहुत बड़ा oil producing, gas producing country है, तो नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के दामों में आग लगनी ही थी। लेकिन इससे आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हुई होंगी। एक तो अमेरिका का डबल स्टैंडर्ड पता लगा होगा। अमेरिका बाकी कंट्रीज को कहता रहा कि रशिया से पेट्रोल मत लो, नेचुरल गैस मत लो, लेकिन खुद उसकी जितनी भी खरीदारी थी रशिया से, खास करके इन पेट्रोलियम और गैस वाली साइड में, बहुत ज्यादा बढ़ गई। अब आप सोचिए ये डबल स्टैंडर्ड है कि नहीं है। दूसरा, यूरोप, चाहे वो नेटो कंट्रीज हो, चाहे वो अदर यूरोपियन कंट्रीज हो जो यूरोपियन यूनियन में है, हर कोई यहाँ पे रशिया के ऊपर कंप्लीटली जो है वो डिपेंड है। और बाकी देखिए, जब इंडिया को ऑफर किया गया सस्ता ऑयल, तो किस तरीके से इंडिया को कह रहे हैं कि नहीं भाई आप ये नहीं कर सकते। जरा सोचिए, पहले ईरान पे सैंक्शंस लगे, वेनेजुएला पे लगाए गए, क्योंकि वेनेजुएला भी बहुत बहुत बड़ी मैं कहूंगा पेट्रोलियम कंट्री है। जरा सोचिए, ये सब कुछ अमेरिका सोचता है कि भाई हम जो है वो किंग है वर्ल्ड के, जैसा हम कहेंगे वैसा होगा। लेकिन इस बार देखिए डिपेंडेंसी, क्योंकि यूरोप मेजर डिपेंडेंसी और रशिया को इस तरीके से ब्लॉक तो कर नहीं सकता, तो फिर चलता रहा सब कुछ। बट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एक और इंपॉर्टेंट जिसके ऊपर इंडिया काम करता है। इंडिया किस चीज के ऊपर काम करता है? कहता है भाई पेट्रोल महंगा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास इस तरीके से इतनी कैपेसिटी नहीं है पेट्रोलियम की, तो हम क्या करेंगे, हम इसमें इथेनॉल ब्लेंड कर देंगे, यानी कि अल्कोहल मिला देंगे, तो हम उसका, क्योंकि पेट्रोलियम क्या है एक हाइड्रोकार्बन, अल्कोहल क्या है एक हाइड्रोकार्बन, इथेनॉल। अब आप कहोगे यार इथेनॉल, मेथनॉल, प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल, ये सब क्या है, एथ मैथ एथ प्रॉप ब्यूट, ये सब हाइड्रोकार्बन। तो चलिए डिटेल में समझते हैं आज एक स्टॉक के माध्यम से, और वो स्टॉक जरा देखिए कौन सा है। ये है पायोनीर डिस्टिलरी लिमिटेड। ये स्टॉक क्यों लेके आ गए आज हम आपके सामने? क्यों भाई? वही अल्कोहल है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे अल्कोहल कौन सा, extra neutral alcohol, rectified spirit, यही काम इसका है। अब आप सोचोगे यार ये काम है तो इसके क्लाइंट तो होंगे, फिर ये, ये रिफाइनरी इससे लेते होंगे माल को। देखिए आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, बिल्कुल ध्यान देना, एचपीसीएल।
Hindustan petroleum, BPCL, Bharat petroleum, ये सब इससे खरीदते हैं क्या? ब्लेंडिंग पर्पज के लिए जो ऑयल कंपनीज हैं इससे क्या खरीदती हैं? अल्कोहल। फिर किसमें मिलाया जाता है? पेट्रोल में, फिर बेचा जाता है। अब आप सोचोगे यार अल्कोहल तो बड़ी महँगी है, पेट्रोल तो सौ रुपये लीटर जा रहा है, सौ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर लेना अपने स्टेट के हिसाब से, तो आपको क्या तो भाई वो अल्कोहल महँगा नहीं है, वो टैक्सेस है उसके ऊपर जो उसको उस रेट पे लेके गए हैं। तो रिफाइनरी को तो फायदा ही है, परसेंटेज लगाई रखी है सरकार, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, कल को तीस पहुँच जाएँगे, पैंतीस पहुँच जाएँगे, चालीस पहुँच जाएँगे। तो मिलाओ अल्कोहल, जब इंपोर्ट यहाँ पे क्रूड ऑयल इस, इस तरीके से महँगा हो रहा है तो रिफाइनरी को कहा जा रहा है अल्कोहल मिलाओ, ब्लेंडिंग करो। और ये ब्लेंडिंग से अब आपको क्या है, ये पायनियर पायनियर डिस्टिलरी को फायदा होना चाहिए, फिर बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन यही नहीं, दूसरी एक और इंपॉर्टेंट पार्ट, ये बहुत छोटा सा स्टॉक है लेकिन ये किसके लिए माल बनाता है? देखिए मैकडोवेल, रेडिको खैतान, ये सेगमेंट में बड़ी कंपनीज है, यूनाइटेड स्पिरिट्स, मैकडोवेल। और उसके अलावा अगर आप कहोगे यार ये देखिए अभी कंपनी ने क्या कहा है, हम भाई और किसके लिए माल बना रहे हैं, जरा सोचिए, यूनाइटेड स्पिरिट्स लिमिटेड के साथ और ये मतलब बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ इसने ऑलरेडी टाई अप कर रखे हैं क्या अल्कोहल बनाने के लिए। इंपॉर्टेंट चीज समझ में आ गई ना आपको। और pharma company Aurobindo pharma, Alkem laboratories, Divi's laboratories, सब इसी से क्या खरीदते हैं? अल्कोहल। क्यों? क्योंकि भाई वही चीज है हाइड्रोकार्बन, और सबको अपने अपने प्रोडक्ट्स के लिए यहाँ पे ये चीजें चाहिए। तो आप ये समझ जरूर गए होंगे कि कैसी सिचुएशन बन रही है, और पूरा का पूरा मैं कहूँगा थोड़ा थोड़ा करके आपको आइडिया लग रहा होगा, थोड़ा थोड़ा का बेसिक आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ कहाँ से कहाँ। बट ये स्टॉक फोकस में क्यों आया? पायनियर डिस्टिलरी जो कि ए वन एटी थ्री के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अगर मैं ठीक दो महीने के पहले की बात कहूं तो मैंने आपको एक सोम डिस्टिलरी यानी कि एसडीबीएल के बारे में बताया था। उस टाइम पे बहुत सस्ती प्राइसिंग इसकी थी, 47, 46 के अराउंड ट्रेड कर रहा था। और अगर मैं आपको वीडियो का एरिया बताऊं, ये देखिए 47 पे, क्योंकि इसकी मंथली करेक्शन रिजॉल्व हो रही थी, इसीलिए हाँ ये जनवरी के टाइम फ्रेम पे फोकस में आया था, तो आपके लिए वीडियो हम लेके आए थे। और आज अगर आप इस स्टॉक को देखोगे एसडीबीएल को, आप खुद देखिए एसडीबीएल आज कहाँ पहुँच चुका है। ये करेक्शन रिजॉल्व होके बिल्कुल बॉटम पे ये हमारा स्टॉप लॉस था 34 के अराउंड, आज पहुँच चुका है 67 के लेवल पे। आप कहोगे यार ये करेक्शन देखिए बिल्कुल बेसिक प्राइस एक्शन का बेसिक अगर आपको समझना है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस करेक्शन को तब हम समझ रहे थे, तब इस लेवल पे थे हम, फिर इसने करेक्शन और थोड़ा नीचे आया और इन एरियाज तक आया और फिर ये रैली इसने दी, आज पहुँच चुका है 67 पे एसडीबीएल। ये देखिए बिल्कुल बेस का ये एरिया। अब आप कहोगे यार ये तो भाई ये तो बिल्कुल इस बेस के अराउंड स्टॉप लॉस भी नहीं टच हुआ और रैली देखने को मिली, लेकिन आज जो स्टॉक लेके आए ना आप हैरान हो जाएगा उसके देख के कि कैसे सिचुएशन बन रही है मंथली में। बड़ी रैली पिछले चार पाँच महीने जैसे एसडीबीएल तो भाग गया, अब ये नहीं भागा है, काम तो दोनों का एक ही है, ये भाग गया, ये देखिए। अब ये स्टॉक नजरों में इसीलिए आया क्योंकि ये जो जो सेंटर कैंडल बन रही है ना, जो जॉइंट बना रही है, उसका हाई क्रॉस करने की कगार पे ये है। बस यही कारण है कि ये स्टॉक नजरों में आ गया। इतनी बड़ी रैली, इतना बड़ा वॉल्यूम, इतनी बड़ी करेक्शन, वॉल्यूम का गायब होना, अब फिर से आ रहा है रडार में स्मार्ट मनी के, तो इसीलिए ये स्टॉक देखिए। अब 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 देखिए इस इंपल्स को आप देखोगे तो आप समझोगे fractal nature of market. What is fractal nature of market? Within a higher time frame impulse आपको क्या मिलेगी? ये ये क्या है? Fractal nature of market. अब ये रैली देखिए, अभी अब ये करेक्शन को देखिए, लोअर हाई लोअर लो की सीरीज अगर आप देखोगे तसल्ली से, ये चीजें बदलती हुई आपको देखने को मिल रही है। तो जब आपको ये नॉइस लगे ना, देखिए क्लियरली, जब आपको चीजें नॉइस लग जाए तो आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, आपको ये सारी चीजें हटा के आपको लगा देनी है लाइंस, नॉइस रिमूव्ड, क्लीन। फिर देखिए यहाँ पे नॉइस लगो लगे तो क्या करना है, कैंडल हटा के लगा दो लाइन, नॉइस क्या हो जाएगी, रिमूव। अब आपको क्या, ये तो बहुत अच्छी सिचुएशन पे, ये तो हेड एंड शोल्डर बन रहा है, ये बन रहा है, वो बन रहा है, लेकिन जरा देखिए स्मार्ट मनी दिख रही है ना, स्मार्ट मनी कहां कहां पे एक्टिवेट हो रही है। तो इसीलिए अब स्टॉक की बारी, ये जो तेल पहुंच रहा है आसमान पे, तो उसको क्या खत्म कर सकता है, उसके प्राइस को। इंडिया में क्या है, अल्कोहल। देखिए वीकली चार्ट, अब इस करेक्शन को, मंथली के करेक्शन को हम समझ रहे हैं, वीकली पे देखिए क्या हो रहा है, ट्रेंड बदल रहा है। ट्रेंड के साथ हमारे पास हाई, हायर लो ये मिला है, तो इसीलिए ये स्टॉक 182 पे रडार में आया है। जरा देखिए क्या कारण है इस पायोनीर का आपके सामने आने का, समझ जरूर गए होंगे आप। क्यों? क्योंकि ये करेक्शन रिजॉल्व हुई है, एक मंथली की करेक्शन रिजॉल्व हो रही है, और वीकली पे क्या सिचुएशन बन रही है, ये देखिए, ये सिचुएशन है वीकली की, यानी कि ट्रेंड बदल रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर इस पार्ट को अगर आपको समझना है तो मैंने आपको बार बार कहा, एक तो या तो यह सिचुएशन, या फिर आपको कई बार दिखता है almost double bottom kind of scenario, या आपको ऐसा सिनेरियो भी देखने को मिल सकता है हल्का सा ये डाउन आता हुआ, फिर इस तरीके से सिनेरियो। तो ये इंपॉर्टेंट। अब हमने दो स्टॉक यहां पे देखे, एसडीबीएल को समझा, एसडीबीएल आसमान पे जा रहा है, लेकिन अभी अभी पायोनीर स्टार्ट करने वाला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट। साथ में हमने अल्कोहल यानी कि एथेनॉल ब्लेंडिंग की बात करी और साथ में इस पायोनीर के बड़े बड़े क्लाइंट्स को भी देखने को देखा। और साथ में देखिए पायोनीर किस काम पे, फिर से processing and selling of extra neutral alcohol, malt spirits, allied products, जो कि किस किस के काम आ रही है, एक फार्मा, एक आपकी इन ऑयल कंपनीज, और आप देखिए आपको हो गया ये तो स्पेशलिटी केमिकल वाली चीजें हो गई भाई, ऑयल कंपनीज भी इसको ले रही है डिटेल में, और प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को भी एक नजर देख लीजिए कि भाई किस तरीके से पिछले 12 महीनों में 207 करोड़ पहुंच चुका है, लेकिन अभी लॉस जो है वो चरम सीमा पे है, धीरे धीरे कम होता जा रहा है। 2020 में बड़ा झटका लगा था क्योंकि ऑयल ही नहीं बिका था, तो कहां से यहाँ पे ब्लेंडिंग होगी। लेकिन अब क्या है, अब देखिए ऑयल की वजह से इन्फ्लेशन रेट कहाँ जा रही है उसको देखिए, श्रीलंका की हालत देखिए, साथ में पेरू की हालत देखिए कहाँ पहुंच चुके हैं, किस तरीके से इकोनॉमी तहस महस हो रही है। लेकिन इंडिया, और एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट, आपको ये लगता होगा कि इंडियन कंपनीज जो है यहाँ पे इंडिया इतना ऑयल इंपोर्ट करता है, क्या इंडिया ऑयल एक्सपोर्ट भी करता है? जी हाँ, इंडिया कच्चा तेल लेके यहाँ पे रिफाइन करके साफ सुथरा तेल एक्सपोर्ट कर देता है। रिफाइनिंग यानी कि एक ये मान के चलिए सफाई का, क्योंकि बहुत बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज क्या होता है वो नहीं चाहते यार वहाँ गंदगी फैले, तो वो कहते हैं यार हमें साफ सुथरा तेल दे दो, तुम थोड़ा पैसा ले लो। तो सोचिए ये काम इंडिया करता है और कई मिलियन टन का जो तेल एक्सपोर्ट भी होता है इंडिया से रिफाइन किया हुआ। तो इसीलिए आप सोचते होंगे कि बार बार सात लाख करोड़ का इंपोर्ट हो गया तेल का, ये हो गया, लेकिन उस डायरेक्शन में भी सोचिए जो एक्सपोर्ट होता है रिफाइंड ऑयल। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, हमको भी मोटिवेट करते रहिए कमेंट के थ्रू, लाइक्स के थ्रू, शेयर्स के through. And thank you, thank you for watching the video.